नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन की बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल अनोखी सब्जी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी बेसन, साथ ही हम लेंगे एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच सौंफ, आठ से दस काली मिर्ची और इन्हें मैंने यहाँ इस तरह से दरदरा कूट लिया है। तो इसमें से हम एक चम्मच बेसन में ऐड करेंगे, बाकी को हम बचा के रखेंगे। डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्ची, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक छोटा चम्मच हम यहाँ डालेंगे तेल और इन्हें हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम बेसन में थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसे हाथों से अच्छे से मसल करके हम इसका एक सॉफ्ट आटा लगा करके यहाँ तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ आटे को अच्छे से इकट्ठा कर लिया है। थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे और चिकना करके इसे हम यहाँ सेट होने के लिए रख देते हैं। यहाँ मैंने लिया है एक टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्ची। इन सबको पीस करके हमें इनका पेस्ट बनाना है। यहाँ मैंने लिया है आधा कटोरी घर का ताज़ा दही। तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और इन मसालों को हम दही में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ डालेंगे बचे हुए मसाले जो हमने इसके लिए बचाए थे और इसे भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन्हें हम यहाँ फूलने के लिए रख देते हैं। तो कढ़ाई में मैंने यहाँ लिया है एक बड़ा चम्मच तेल। तेल को हमें अच्छे से गर्म करना है। डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा को अच्छे से लाल कर लेंगे। डालेंगे प्याज को और प्याज को हमें यहाँ सुनहरा होने तक भूनना है। उसके बाद हम यहाँ डालेंगे टमाटर, अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे भी हम एक से दो मिनट यहाँ पकाएंगे। उसके बाद हम यहाँ डालेंगे दही मसाले को जो हमने दही में मिक्स करके रखा था और इसे हमें लगातार चलाते हुए पकाना है, जिससे कि हमारी दही फटेगी नहीं। और इसे मैंने तीन से चार मिनट यहाँ अच्छे से पका लिया है। मसाले ने चारों तरफ से अपना तेल छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो गिलास पानी और पानी को हम यहाँ अच्छे से मिक्स करके उबाल लेते हैं। तो यहाँ देखिए हमारे ग्रेवी में अच्छा सा उबाल आ चुका है।
तो अब हम लेंगे गूंदे हुए बेसन को और एक मैंने यहाँ लिए रसोई वाली कैंची। तो इस कैंची से हम बेसन से इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े काट करके ग्रेवी में ऐड करेंगे। तो इन्हें आप छोटी-छोटी मठरी भी कह सकते हैं या फिर बेसन के सेव भी। और इस तरह से हम सभी बेसन से यहाँ इसे काट करके डालेंगे। तो मैंने इस साइज़ के टुकड़े इसमें काट करके ऐड किए हैं और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसे हम पाँच से छः मिनट यहाँ पकाएंगे। तो मैंने यहाँ पाँच मिनट सब्जी को पका लिया है। सब्जी हमारी बनकर के तैयार है। आप देख सकते हैं हमारी सब्जी है जो बहुत ही टेस्टी और एकदम शानदार बनी है। तो इसे आप गर्मा-गर्म रोटी पराठा के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, साथ ही इसका टेस्ट है जो बहुत ही अलग है। तो दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी? अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।